हेलो, नमस्कार बच्चों, प्यारे बच्चों, आज मैं आप सभी को सबसे पहले फिफ्टींथ क्वेश्चन जो आपका रह गया था 11.4 का, वो मैं खत्म करवा देता हूं। उसके बाद हम लोग 11.1 लास्ट एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है, फिर आगे बढ़ेंगे हम इसके आगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है कि आपको फोकाई दिया हुआ है। क्या दिया हुआ फोकाई? Zero plus minus under root ten, और which is passing through the, और जो हाइपरबोला है वो पास कर रहा है टू थ्री से। किससे पास कर रहा है? टू थ्री से, ठीक है जी। It's mean c is equal to under root ten. Now of hyperbola which lies on y axis, which lies on y axis, ठीक है, तो y square upon a square minus x square upon b square is equal to one, ठीक है। अब ये बात आ गई। अब ये कह रहा है पास कहां से कर रही है, ठीक है, अब कह रहा है ये पास कहां से कर रही है, तो लो जी देखेंगे पास कहां से कर रही है भाई। अब अभी इसको भी, इसके ऊपर भी आएंगे, पहले यहां पे देख लो, ठीक है। हाँ, lies on y axis which is, which passes through, which passes through, through the point two three, ठीक है। तो भाई ये कहाँ पे पुट होगा, यहाँ पे पुट होगा थ्री का square upon a square minus यहाँ पे होगा टू का स्क्वायर अपॉन बी स्क्वायर बराबर वन, तो nine upon a square minus four upon b square बराबर वन, ठीक है। अब क्या करो, यहाँ फर्स्ट अंडर रूट टेन, अब सी आप जानते ही हो क्या होता है, सी होता है under root a square plus b square, a होता है, रूट से रूट कट गया, a square plus b square बराबर टेन, तो ए स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी टेन माइनस बी स्क्वायर। तो ए की जगह पे बच्चों क्या करेंगे हम, ए की जगह पे टेन, हाँ भाई put a square in equation first, हाँ जी, तो nine minus a square, a square, a square की जगह पे क्या आएगा, ten minus b square minus four b square और वन, तो बस क्या आएगा भाई, nine b square minus forty minus one plus four b square upon b square ten minus b square बराबर वन, नौ और चार तेरह बी स्क्वायर माइनस फोर्टी, ये उधर जाएगा b square ten minus b square अंदर thirteen b square minus forty ten b square minus b की पावर फोर, उठा के इधर ले आओ, बी की पावर फोर माइनस ये इधर आ जाएगा प्लस के बीस की power four plus thirteen b square minus forty minus ten b square बराबर जीरो।
तेरह में दस गए, तीन बी स्क्वायर माइनस फोर्टी बराबर जीरो। ठीक है, अब फैक्टर बना दो, चालीस के फैक्टर क्या बनेंगे भाई, हाँ आठ और पाँच, तो बी की बार फोर ये बनेंगे eight b square minus five b square minus forty बराबर जीरो। तो बी की स्क्वायर कॉमन आएगा तो बी स्क्वायर प्लस एट बचेगा, माइनस फाइव कॉमन आएगा b square minus eight plus eight बचेगा, तो बी स्क्वायर प्लस एट बराबर और बी स्क्वायर माइनस फाइव बराबर जीरो, तो बी स्क्वायर प्लस एट बराबर zero, b square minus five बराबर जीरो, तो बी स्क्वायर माइनस एट, तो भाई बी स्क्वायर यानी कॉम्प्लेक्स नंबर नॉट पॉसिबल, तो बी स्क्वायर बराबर प्लस फाइव, तो ये आ गया भाई बी स्क्वायर की वैल्यू फाइव आ गई, तो ए स्क्वायर की क्या आएगी, इसको सेकंड मान लेना, इसको सेकंड मान लो, put b square in equation first, sorry in equation second, तो ए स्क्वायर बराबर ten minus b square, a square बराबर टेन माइनस फाइव और ये फाइव ए स्क्वायर, ये आ गया। Now a square b square ये आ गया। अब क्या करना है, now the equation of hyperbola, hyperbola तो y square upon a square, a square कितना पाँच, और ये एक्स स्क्वायर अपॉन पाँच बराबर वन। ठीक है, करो नोट करो इसे बच्चों। ठीक है, चलो अब शुरू करते हैं इलेवन पॉइंट वन।
हम्म चलो बच्चों 11.1 शुरू करते हैं, जिसका टॉपिक का नाम है सर्कल। ठीक है जी, तो देखिए बच्चों सर्कल बहुत ही ज़्यादा आसान टॉपिक है। क्या है कि आपको मैं बता दूं, ये हो गया सर्कल। सर्कल का एक सेंटर होता है ओ, जिसका पॉइंट हम एच और के से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? एच और के से। और जो सेंटर से सरकमफ्रेंस तक की डिस्टेंस होती है उसको रेडियस कहते हैं। क्या कहते हैं उसको? रेडियस कहते हैं। ठीक है, तो इस सेंटर से और भाई इससे, ठीक है, अगर मैं बताऊं कि भाई मान लो ये पॉइंट है एक्स वन वाई वन या एक्स और वाई है ये पॉइंट, ठीक है, तो आपसे पूछा जाएगा कि भाई बताओ, बताओ कि भाई इस सर्कल की इक्वेशन क्या है। तो बहुत सिंपल भाई, देखो आपको पता है कि सेंटर पॉइंट है एच के और जहां पे ये रेडियस पॉइंट है वो है एक्स वाई, ठीक है, और ये पूरा डिस्टेंस कितना है? रेडियस। तो भाई डिस्टेंस फॉर्मूला लगा दो ना, तो देखो equation of, equation of circle, असल में इक्वेशन ऑफ सर्कल क्या होता है मैं बता दूं आपको। Under root x two minus x one y square plus y two, y two minus y one का होल स्क्वायर, और किसके बराबर है ये? रेडियस। देखो कैसे भाई, डिस्टेंस ही तो है रेडियस भी। Under root x two, x two कितना? X minus x one h, y two कितना? वाई, और वाई वन कितना है? हाँ भाई के का होल स्क्वायर, रेडियस कितना? आर। रूट उठ के उस तरफ जाएगा, क्या बन जाएगा बताओ, क्या बन जाएगा? Are square. तो बच्चों यही डिस्टेंस फॉर्मूला ही ना आपका, ये डिस्टेंस फॉर्मूला ही आपका क्या बन गया? इक्वेशन ऑफ सर्कल। मतलब x minus H का whole square plus y minus k का whole square is equal to R square. और यही क्या है आपका? यही है बच्चों इक्वेशन ऑफ सर्कल। ठीक है, तो चलिए ये हो गया आपका इक्वेशन ऑफ सर्कल। अब मैं आपको कुछ बेसिक्स क्वेश्चन करवाता हूँ। ठीक है, जैसे ये देखो क्वेश्चन नंबर, जैसे अगर मैं कराऊं आपको सेकंड, कह रहा है कि भाई आपके पास ना सेंटर पॉइंट दिया हुआ है, सेंटर पॉइंट दिया हुआ minus two three and radius दे रखा है आपको, रेडियस क्या दे रखा है? फोर। तो बताओ इसकी इक्वेशन क्या होगी? तो सिंपल x माइनस एच का whole square plus y minus k का होल स्क्वायर बराबर r square. X minus h, h कितना है? माइनस का टू का होल स्क्वायर, वाई के, के कितना? थ्री, आर कितना? फोर का whole square, x minus one plus two का whole square, y minus three का होल स्क्वायर और ये फोर का स्क्वायर। आंसर आपके सामने, कोई दिक्कत? इसी तरीके से एक और देखिए, ठीक है, जैसे मैं ये फिफ्थ करा देता हूँ, फिफ्थ करा देता हूँ। सेंटर दे रखा है आपको minus A minus B, radius हो गया A square minus B square, तो x माइनस एच का whole square plus y minus K का होल स्क्वायर और ये रेडियस का स्क्वायर, एच, एच कितना माइनस ए, के, के कितना माइनस बी, रेडियस कितना under root A square minus B square का स्क्वायर। तो ये होगा एक्स माइनस माइनस प्लस का ए का whole square minus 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 plus का बी स्क्वायर, रूट से स्क्वायर कट गया तो कितना बचेगा A square minus B square. ये आंसर है भाई, ठीक है। तो ऐसे कर रहा हूँ, ठीक, करो, नोट करो आप इसे, और बाकी के इसके क्वेश्चन खुद करने हैं। चलिए नेक्स्ट, हाँ जी, अब देखो भाई, अब क्वेश्चन ये है कि पहले तो क्या था, आपको सेंटर दिया हुआ था और रेडियस दिया हुआ था, आपने पुट करके कर दिया, लेकिन अब क्या है, x plus five whole square plus y minus three whole square plus छत्तीस। तो कह रहा है इसमें से मुझे सेंटर और रेडियस निकाल के दिखाओ। तो सेंटर तो निकाल के दिखा ही सकते हैं, ये देखो ना, x माइनस माइनस फाइव और छत्तीस का छह का स्क्वायर, तो इसका मतलब सेंटर कितना हुआ, सेंटर हुआ भाई माइनस फाइव और थ्री, और रेडियस कितना हुआ भाई, रेडियस हुआ छः, रेडियस कितना हुआ छः, ठीक है ना। चलो अब एक और क्वेश्चन देखो, जैसे इसका क्वेश्चन नंबर सेवन देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन थोड़ा सा अलग है, ठीक है। जैसे x square plus y square minus four x minus eight y minus forty five बराबर जीरो।
चलो हाँ जी, तो कैसे करेंगे अब इस टाइप का क्वेश्चन बच्चों जब भी आ जाए ना, तो आपको टेंथ वाले मेथड लगाने हैं, कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड। कौन सा मेथड लगाना है? कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड, और उसी मेथड से होगा ये। कैसे होगा देखो, एक्स स्क्वायर, अब इसके साथ एक्स वाला हिसाब किताब बना लो, ठीक है जी, वाई स्क्वायर, वाई वाला साथ में रख लो, ठीक है जी, बराबर zero, A square minus B square, ठीक है। चलो इसमें ना फॉर्मूला लगेगा कंप्लीट स्क्वायरिंग मेथड का, इसको मैं बोल सकता हूं A square minus two A B, B की जगह पे क्या पुट करूं कि फोर हो जाए, तो भाई बी की जगह पे टू पुट करेंगे, क्योंकि बी की जगह पे टू पुट करूंगा तभी तो बनेगा टू टू जा फोर एक्स। अब बी की जगह पे टू तो मैंने अपनी मर्जी से लिया बच्चों, तो इसी का स्क्वायर ऐड कर दो और इसी का स्क्वायर माइनस कर दो, क्योंकि ये काम हम अपनी मर्जी से कर रहे हैं, इसलिए एक बार प्लस करेंगे एक बार माइनस करेंगे, ठीक है, खत्म हो गया। प्लस सेम सीन यहां पर भी, वाई स्क्वायर यानी A square two A, two A, B की जगह पे क्या लूं कि आठ बन जाए, तो बी की जगह पे फोर लूंगा तो एट बन जाएगा, तो इसी का स्क्वायर अपनी जगह से ऐड और अपनी तरफ से माइनस, और बच क्या गया माइनस का फोर्टी फाइव। चलो अब देखो यहां से लेके यहां तक तो बन गया फॉर्मूला, कौन सा, एक्स माइनस टू का होल स्क्वायर, दो का स्क्वायर चार प्लस, भाई यहां से लेके यहां तक बन गया फॉर्मूला, कौन सा, वाई माइनस फोर का होल स्क्वायर माइनस चार का स्क्वायर सोलह माइनस फोर्टी फाइव बराबर जीरो। चलो तो भाई एक्स माइनस टू का whole square plus y minus four का होल स्क्वायर माइनस सोलह चार बीस और ये पैंसठ जीरो, उठा के उधर ले जाओ, एक्स माइनस टू का whole square plus y minus चार का होल स्क्वायर बराबर प्लस पैंसठ, और ये बन जाएगा एक्स माइनस टू का whole square plus y minus चार का होल स्क्वायर। भाई पैंसठ तो किसी का स्क्वायर रूट होता ही नहीं, तो इसको अपनी मर्जी से रूट के अंदर ले लेंगे, क्योंकि हमें पता है कि भाई रूट से स्क्वायर कटेगा पैंसठ ही आएगा। तो बच्चों सेंटर, अब हमें सेंटर बताना है, तो सेंटर कितना हुआ टू और फोर, और अब बताना रेडियस, तो रेडियस कितना हुआ, रेडियस हो जाएगा रूट पैंसठ, रेडियस क्या हो जाएगा रूट पैंसठ, ठीक है भाई। चलो करो इसे, करो और जल्दी से मुझे क्वेश्चन नंबर ट्राई करके दिखाओ आप लोग, एट एट करके दिखाओ, एट करके देखिए, ये एट आपको करना है, नाइन मैं करूंगा।
चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर नाइन, चलो ये दिखा देता हूँ, ये करके दिखाता हूँ मैं आपको क्वेश्चन नंबर नाइन। ये थोड़ा सा ना डिफरेंट है, ठीक है, डिफरेंट क्या, बहुत आसान है यार। Two x square plus two y square minus x बराबर जीरो। अब क्या है, एक्स स्क्वायर वगैरह के साथ ये टू आ गया, तो टू ले लो कॉमन ताकि इसको अलग करना आसान हो जाए। अब देखो भाई, इस पे टू था, इस पे टू था, कॉमन आ गया, लेकिन इसमें तो टू था ही नहीं, तो जबरदस्ती कॉमन ले रहे हैं, तो जबरदस्ती कॉमन ले रहे हैं तो वो चीज जो है अगर कॉमन नहीं है तो नीचे आ जाएगी, कहाँ जाएगी, नीचे। तो टू इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, उधर जाके डिवाइड करेगा, खत्म हो जाएगा। चलो अब एक्स वालों को अपने साथ, यानी एक्स वालों को एक्स वालों के साथ, वाई वाले को वाई वाले के साथ। भाई ये तो बन जाएगा a square minus two a, a की जगह एक्स। अब बी की जगह पे क्या लूं मैं जो एक बटा दो बन जाए, जल्दी बताओ। बी की जगह पे क्या लूं कि एक बटा दो बन जाए, तो एक बटा चार ले लेता हूं, तभी तो कट के दो बन जाएगा। और वाई स्क्वायर, वाई को तो मैं लिख ही सकता हूं वाई माइनस जीरो का स्क्वायर, हाँ कि ना। बस अब यहाँ पे हाँ जी, तो a square minus two a b, ठीक है, बी अपनी तरफ से इसका स्क्वायर ऐड और अपनी ही तरफ से इसका square minus plus y minus zero का होल स्क्वायर। तो बस खत्म। इस यहां से लेके यहां तक, यहां से लेके यहां तक क्या बन जाएगा, x minus one by four का whole square plus y minus zero whole square, उठा के वहां ले जाओ, प्लस का हो जाएगा। तो बस सेंटर क्या आया बच्चों, सेंटर आया वन बाय फोर और जीरो, और रेडियस कितना आया बच्चों, रेडियस आया वन बाय फोर। ठीक है, करो करो। चलो भाई अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर इलेवन। बहुत लेंदी है, टेंथ बिल्कुल सेम है उसी की तरह, ठीक है, थोड़ा अजीब भी है क्वेश्चन।
मतलब इस टेन इलेवन पॉइंट वन में ना सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यही है जो मैं अब कराऊँगा आपको, ठीक है। तो क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार, find the equation of circle passing through the point four one six five and ये तो दसवां और ग्यारहवां दोनों सेम है, तो मैं आपको इलेवंथ करा रहा हूँ। अच्छा ठीक है, मैं आपको इलेवंथ क्वेश्चन करा रहा हूँ। टेंथ इलेवंथ दोनों सेम है, इलेवंथ करा रहा हूँ और साथ में एग्जाम्पल नंबर फोर ये भी सेम है, ये भी आपको खुद करना है, तो मैं इलेवंथ करा के दे रहा हूँ बस आपको। कह रहा find the equation of circle passing through the point two three minus one one and whose centre is line on the line this. चलो भाई, कह रहा भाई एक सर्कल है, ये लो जी सर्कल बना दिया, सर्कल पास कर रहा है कहाँ से, मान लो भाई टू थ्री से, ये टू थ्री हो गया। अगला माइनस वन वन से, तो मान लो ये है माइनस वन वन, ठीक है, इन दो पॉइंट से पास कर रहा है और ये मान लो है सेंटर। अब कह रहा है भाई सेंटर से एक लाइन पास कर रही है, ठीक है, उस लाइन की इक्वेशन है x minus three y minus eleven बराबर जीरो, ठीक है, ये है। अब कह रहा है find the equation of line, ठीक है जी। सबसे पहले कुछ पता वता तो है नहीं, तो एक काम करते हैं, let the equation of circle क्या मानेंगे भाई, x माइनस एच का whole square plus y minus k का whole square is equal to r square, ठीक है, यहाँ तक कोई दिक्कत किसी बच्चे को? जी नहीं। अब क्या है, let the equation of circle which which is passing through the points through the points minus one one and two three, इससे पास कर रहा है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, पुट माइनस वन वन करो, put x minus minus one r square, तो ये बन जाएगा x minus one one plus, तो ये ए प्लस बी का whole square, a square plus two a b या वन का square plus two a b, इस तरह y square plus minus one, ये यानी कि वन का स्क्वायर और plus two sorry minus two a और ये बी बराबर आर स्क्वायर। तो x square plus y square plus two x minus two y minus two y one plus one two बराबर r square, equation number first, ठीक है। अब क्या करेंगे, पुट टू थ्री करो, एक्स माइनस टू का whole square y minus three का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, खोलो a square plus b square, direct कर रहा हूँ, टू का square four, two a b, two a b, a square plus b तीन का स्क्वायर नौ माइनस टू ए और ये बी बराबर आर स्क्वायर, तो x square माइनस दो दूनी चार एक्स प्लस वाई स्क्वायर, ये काम करो ना, ख़त्म करो, x square plus y square minus दो दूनी चार एक्स माइनस तीन दूनी छः वाई और ये चार और तेरह बराबर R square, equation number second. हाँ भाई, solve equation first and second. भाई फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन को सॉल्व करो, x square plus y square plus two x minus two y plus two बराबर आर स्क्वायर। ये भी है x square plus y square minus four x minus six y plus तेरह बराबर आर स्क्वायर। सबका साइन चेंज कर दो, minus minus plus plus minus minus, cut गया कट गया कट गया, चार दो छः एक्स, चार में से दो गया, छः में से दो गया चार वाई, ठीक है, और ये तेरह में से दो गया भाई माइनस का ग्यारह बराबर जीरो, तो six x plus four y minus का ग्यारह इधर आके प्लस का हो जाएगा, तो इक्वेशन आ गई ये, इक्वेशन आ गई ये, ठीक है, कोई दिक्कत now. The equation of line which passing through, which passing through, ओहो सॉरी बच्चों, सॉरी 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 सॉरी, एक गड़बड़ हो गई यार, पूरे में गड़बड़ हो गई। जो ये माइनस वन वन पुट करना था ना, ये पुट करना था इनमें एक्स और वाई की जगह पे, सॉरी बच्चों, पूरा हर जगह गड़बड़ हो गई, हर जगह हर जगह गड़बड़ हो गई। एक मिनट होल्ड करना बच्चों।
चलिए देखते हैं, गलती ये हुई बच्चों, पुट करना था यहाँ पर हमें, ये इसमें, इसमें पुट करना था x की जगह minus one h one k r square, तो ये बनता माइनस वन का स्क्वायर, ठीक है, यानी कि इसको तो मैं सही कर लेता, इसको तो मैं करता क्या, माइनस कॉमन लेके वन प्लस एच का, ठीक है, होल स्क्वायर कर देता, और ये वन माइनस के का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, ये ओपन होएगा तो वन प्लस एच का होल स्क्वायर बन जाएगा। क्यों? क्योंकि किसी माइनस का स्क्वायर प्लस ही हो जाता है। चलो अब सॉल्व करेंगे इसको, ये सॉल्व करेंगे a square plus b square plus two a b, और ये a square plus b square minus two a b बराबर आर स्क्वायर, तो ये बन जाएगा h square plus k square plus two h minus two k, one का स्क्वायर वन का स्क्वायर टू बराबर r square, equation number first. Now अब पुट क्या करेंगे, टू थ्री, ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पे two h three k r square, तो ये हो जाएगा दो का स्क्वायर चार प्लस एच स्क्वायर माइनस चार एच, ठीक है, यह चलो प्रॉपर कर देता हूँ, बाद में कहो कहाँ से आया, two a b plus three का स्क्वायर नौ, के का square minus two a b बराबर आर स्क्वायर। हम्म, तो ये क्या बन गया, h square plus k square minus four h minus six k और नौ चार तेरह प्लस तेरह बराबर r square, equation number second. Solve equation first and second, तो क्या है, h square plus k square plus two h minus two k plus two बराबर r square, h square plus k square minus four h minus six k plus तेरह बराबर आर स्क्वायर, ठीक है, तो ये minus minus plus plus minus minus cut गया कट गया कट गया, ये छः एच ये चार के, ठीक है, और ये माइनस का ग्यारह बराबर जीरो, ठीक है, ये बन जाएगा छः एच प्लस चार के माइनस का ग्यारह इधर आके प्लस, इक्वेशन नंबर थ्री, ठीक है, इक्वेशन नंबर थ्री। अब क्या करेंगे, अब देखो, अब भाई ये सर्कल की इक्वेशन से हमारे पास ये आ गया। अब the given line is passing through the through the centre, is passing through the centre, और सेंटर क्या है, एच के, ठीक है, तो भाई x minus three y minus ग्यारह इधर आके प्लस का ग्यारह, भाई देखो एक्स वाई ये किससे सेंटर से पास कर रहे हैं, और सेंटर क्या है, एच और के, तो इसका मतलब एक्स की जगह पे एच, सो हाँ भाई एक्स की जगह पे क्या पुट कर सकते हो, एच, और वाई की जगह पे के बराबर eleven, equation number four. Solve Equation third and fourth. तो थर्ड क्या है, सिक्स फोर के इलेवन, ये क्या है एच माइनस थ्री के इलेवन। सॉल्व कर दो इसको फोर से, इसको थ्री से, तो छः तिया अठारह एच, बारह के तैंतीस, चार एच माइनस बारह के चवालीस, ठीक है, कट गया, अठारह चार बाईस एच, सात और ये सात, नीचे जाएगा बाईस, इधर मल्टीप्लाई कर रहा है, इधर आके डिवाइड, ग्यारह सत्ते ग्यारह दूनी, ठीक है, तो एच बराबर सात बटा दो, put h in equation fourth, तो एच माइनस थ्री के बराबर ग्यारह, सात बटा दो, प्लस का ग्यारह इधर आके माइनस और ये माइनस का थ्री के इधर आके प्लस, सॉल्व करो, सात माइनस बाईस बटा दो और तीन के, बाईस में सात के कितने बचे पंद्रह, पंद्रह बटा दो माइनस का पंद्रह बटा दो तीन के, तीन से कटेगा पाँच, के की वैल्यू आएगी माइनस का पाँच बटा दो, के की वैल्यू आएगी माइनस का पाँच बटा दो और एच की वैल्यू आएगी सात बटा दो। अब हमें निकालना रेडियस, हमें क्या निकालना है रेडियस, तो इस तरह इसमें पुट कर दो, किसमें, इसमें put equation of circle first में, तो फर्स्ट इसी से तो बना है, वन प्लस एच का होल स्क्वायर, वन माइनस के का होल स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, तो वन प्लस एच, एच कितना है सात बटा दो का स्क्वायर, वन माइनस माइनस का पाँच बटा दो आर स्क्वायर, तो एक यहाँ भाई सॉल्व करेंगे इसको, दो प्लस में सात बटा दो, ठीक है, दो एक माइनस माइनस प्लस का पाँच बटा दो, तो ये कितना है नौ बटा दो का स्क्वायर, दो प्लस में पाँच बटा दो का स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, नौ बटा दो का स्क्वायर सात बटा दो का स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर, ठीक है, तो ये नौ का स्क्वायर इक्यासी बटा चार, सात का स्क्वायर उनचास बटा चार और बराबर आर स्क्वायर, तो कितना हो गया ये ऐड होगा जीरो पाँच एक तेरह, ठीक है, नौ एक दस तेरह आर स्क्वायर, तो ये हो गया आर स्क्वायर, ठीक है, यानी कि इतना आ गया। Now equation of circle, equation of circle, तो सर्कल की इक्वेशन क्या आएगी भाई, x माइनस एच, एच की वैल्यू सात बटा दो का स्क्वायर, y माइनस माइनस का पाँच बटा दो का स्क्वायर बराबर आर स्क्वायर एक सौ तीस बटा चार, तो यानी x माइनस सात बटा दो का square y minus minus plus पाँच बटा दो का स्क्वायर बराबर एक सौ तीस बटा चार, ये आंसर है, ठीक है, नोट कर लो।
इसे नोट करो और तीन क्वेश्चन आपको करने के लिए दिए मैंने, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन नंबर बारह तेरह चौदह ये आपको घर से करना है, ठीक है, ये आपको घर से करना है। बाकी, बाकी क्वेश्चन नेक्स्ट क्लास में, यानी ये अब खत्म हो गया समझ लो, ठीक है, यही मेन था इसके अंदर, अब ये हो गया है, बाकी नेक्स्ट क्लास में नया चैप्टर शुरू कर दूंगा, ठीक है। चलो बाय।